नमस्कार, ज्योतिष विज्ञान के खास कार्यक्रम ASTROLIVE में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूँ कंचन शर्मा। ज्योतिष विज्ञान के अनेक अनगिनत रहस्यों को समेट इस कार्यक्रम ASTROLIVE में आज बातें होने वाली हैं वासंतिक नवरात्र के और सौभाग्यदायिनी शक्ति की। आज माँ का, माँ के कालरात्रि स्वरूप की पूजा की जा रही है, आराधना हो रही है और उसके बाद माँ के महागौरी स्वरूप की कल पूजा की जाएगी। खास तौर पर महाअष्टमी तिथि के दिन क्या करें कि हर तरह से सौभाग्य की प्राप्ति हो, कैसे पाएं माँ दुर्गा के महागौरी स्वरूप की आसीम कृपा, माँ की पूजा आराधना के आध्यात्मिक और ज्योतिषीय रहस्य क्या हैं, क्या करें उपाय महा उपाय कि दुर्भाग्य की छाया सदा सदा के लिए मिट जाए, क्या कहती है आपकी जन्म कुंडली, क्यों करें अष्टमी को ही विशेष उपाय, ऐसे तमाम प्रश्नों के रहस्य पर चर्चा की जाएगी और आपको एक महा उपाय भी बताएंगे। अगर आपके साथ कोई भी परेशानी है, आप चाहते हैं वो समस्या दूर हो जाए, आप हमें मेल कीजिए, हमारी मेल आईडी फ्लैश हो रही है Samay dot astrolive at the rate Sahara dot in. तो चलिए हम आपको मिलवाएंगे देश के जाने माने ज्योतिषीय आचार्य आचार्य धनंजय दुबे जी से। आचार्य जी, सबसे पहले आपका स्वागत है।
नमस्कार।
आचार्य जी, आज का विषय वाकई खास है। अभी तो हम कह सकते हैं आदि देवी माँ शक्ति स्वरूपा जो हैं उनकी आराधना की जा रही है और नवरात्र चल रहे हैं, बहुत ही पावन दिन है और कहा जाता है कि इन दिनों में अगर देवी हमसे प्रसन्न हो जाएं तो हमारी तमाम मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं।
जी, जी। बिल्कुल, जी। बिल्कुल, जी।
सबसे पहले तो आपसे अष्टमी और नवमी दोनों की ही महिमा, यानी कि माँ महागौरी और साथ ही साथ महा जो कालरात्रि देवी हैं उनकी और सिद्धिदात्री देवी हैं उनके बारे में भी आपसे जानकारी लेना चाहेंगे, जरूर बताएं।
हाँ जी। हम्म। सिद्धात्री, जी, जी। जी। जी।
और आगे बहुत सारे सवाल हैं, उनके भी जवाब लूंगी आपसे।
बिल्कुल। सबसे पहले तो सभी को नवरात्रों की हार्दिक शुभकामना। और बात करें महागौरी की पूजा की, तो महागौरी की पूजा हमें हर तरह की सिद्धि तो मिलती ही मिलती है, हमारी मनोकामनाएं पूरी होती हैं और जो भी हम उपवास, व्रत, तपस्या, जप, तप, हवन जो भी करते हैं, तो ये अष्टमी के दिन माँ गौरी, महागौरी की पूजा के साथ ही ये सारी चीज़ें फलित होती हैं। माँ मतलब ये ऐसा दिन होता है जिस दिन माता महागौरी के स्वरूप में स्वीकार करती हैं। और कहा जाता है कि महागौरी की पूजा अर्चना और उनके निमित्त कोई भी कार्य करें कभी भी असफल नहीं होता है, सफलता जरूर मिलती है, वरदान के रूप में होती हैं। और नवमी की अगर बात करें तो सिद्धिदात्री की पूजा होती है। कहते हैं कि सर्व स्वरूप में मतलब माँ सिद्ध सिद्धि देती हैं, जिसको जिस भाव में सिद्धि चाहिए, किसी को धन का चाहिए होता है, किसी को पुत्र का चाहिए होता है, मतलब इस संसार में सन्यासियों को, संतों को अपनी तपस्या की सिद्धि चाहिए होती है, तो नवमी के दिन ये सकल सिद्ध होता ही होता है। और ऐसी स्थिति में अष्टमी और नवमी की तिथि बहुत ही मायने रखती है। माँ महागौरी और माँ सिद्धिदात्री की पूजा सर्वोत्तम फल देने वाला दिन होता है, सर्वोत्तम फल देने वाला पूजा होता है।
बिल्कुल, आगे हम ये भी जानेंगे कि अष्टमी और नवमी को लेकर के बहुत सारे सवाल हैं। जैसे कहा जा रहा है कि शायद कल ही अष्टमी और नवमी मनाई जा रही है और कुछ लोग परसों नवमी मनाएंगे, यानी कि सिद्धिदात्री देवी का जो दिन है, नवदुर्गा का जो नववा स्वरूप है।
जी। जी। बिल्कुल। जी। जी। हाँ जी।
थोड़ा सा आप समझा पाएं कि कल ही अष्टमी नवमी है या कल अष्टमी है या फिर कोई नवरात्र क्षय हुआ है, कुछ समझा पाएं।
जी। देखिए कल अष्टमी तो ज़रूर है, क्योंकि आठ बजे साढ़े आठ बजे तक, आठ चालीस तक मान के चलिए कि अष्टमी तिथि आ, है, लेकिन सूर्योदय सूर्योदय में तिथि होने से उदय तिथि बोलते हैं अष्टमी को।
जी।
अष्टमी उदय तिथि होने की वजह से पूरे दिन अष्टमी का वर्चस्व रहेगा, लेकिन अष्टमी का पूजन कल होगा ही होगा। लेकिन अगर नवमी की बात करें तो नवमी तिथि परसों सात बज के चालीस मिनट तक ही है सुबह, उसके बाद नवमी उपरांत दसवीं लग जा रहा है, जो आगे चल के नवमी पे ही दसवीं तिथि है।
जी।
और नवमी तिथि के बारे में ये कहा गया है, किसी भी तिथि के बारे में ये कहा गया है कि वो तिथि मान्य तभी होता है जब उसका तीन मुहूर्त, तीन घंटे, मतलब मोटा मोटी आप ये मान के चलिए कि तीन घंटे जब तक उसका उस दिन में, उस सूर्योदयकालीन दिन में ना बीत जाए तब तक वो तिथि मान्य नहीं होता है, नहीं तो वो तिथि कहीं ना कहीं उसको क्षय मान लिया जाता है। तो सर्वसम्मत के हिसाब से बहुत सारे विद्वानों ने इस पर यह निष्कर्ष निकाला है कि कल अष्टमी उपरांत नवमी का पूजा होगा, क्योंकि अष्टमी का भी होगा, नवमी का भी कल हो जाएगा, लेकिन नवमी का पारण दसवीं में नहीं होता है।
जी।
तो सात बज के चालीस मिनट तक परसों नवमी तिथि है, तो इसके लिए हाँ ये जरूर है कि अगर आप कल व्रत रखते हैं तो नवमी का व्रत परसों खोल सकते हैं, लेकिन उसका भी कोई इतना फायदा नहीं है, क्योंकि नवमी की तिथि अष्टमी की तिथि में अगर कल नवमी भी पूजन कर लेते हैं, कन्या का भोजन करवा देते हैं, भोग लगा देते हैं, हवन कर लेते हैं, उसके उपरांत व्रत रखने का कोई तात्पर्य नहीं रह जाता है, क्योंकि जब माँ को आपने भोग समर्पित कर दिया तो आपका व्रत संपन्न हुआ, तो कल ही मान्य है।
जी, अब मेरा सवाल आपसे ये है कि यानी कि कल ही अष्टमी और नवमी सही मायने में मानी जाएगी, तो अगर आप कन्या पूजन कर रहे हैं तो आप अब इस बात का ध्यान रखेंगे कि कल ही आपको कन्या पूजन करना है, हवन करना है।
जी। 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 जी।
अब चलिए इस बात के लिए भी लोग इंतजार कर रहे हैं, दर्शक इंतजार कर रहे हैं जानने के लिए कि सही समय क्या रहेगा कन्या पूजन के लिए भी और हवन के लिए भी।
जी। जी। जी, कल कन्या पूजन और हवन के लिए सबसे बढ़िया अभिजीत मुहूर्त रहेगा, क्योंकि तिथि कल, वैसे तिथि का समाप्ति काल 8:40 तक है, आठ बज के चालीस मिनट तक है, लेकिन चूँकि उदय तिथि होने की वजह से पूरा दिन मान्य होगा और दोपहर साढ़े ग्यारह बजे से लेकर साढ़े बारह बजे तक ये ऐसा टाइम है कि इसमें आप हवन कर सकते हैं और कन्या का भोजन भी करवा सकते हैं। और इसके अलावा जिन लोगों को अष्टमी पूजन करना है, अष्टमी में जिनको कन्या का भोजन करवाना है, वो लोग सुबह आप चार बजे से लेकर ब्रह्म मुहूर्त से लेकर साढ़े आठ बजे तक का समय है। अष्टमी, जो लोग अष्टमी का पारण करते हैं उन लोगों के लिए चार बजे से लेकर साढ़े आठ बजे तक का समय है। आप इसमें कन्या भोजन करवा सकते हैं, अष्टमी का आहुति दे सकते हैं, अष्टमी का हवन करवा सकते हैं। और नौमी वालों के जो नौमी करेंगे उनके लिए साढ़े ग्यारह बजे से लेकर साढ़े बारह बजे दोपहर तक का अभिजीत मुहूर्त में समय है।
जी हाँ, तो ये आपने समय जान लिया है कि सुबह चार से लेकर के साढ़े आठ बजे तक अगर आप अष्टमी पूज रहे हैं तो इस समय में ही आप हवन पूजन कीजिएगा, और अगर आप नवमी कर रहे हैं तो आपको साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह बजे का समय ध्यान में रखना है और उसी समय पर हवन पूजन करना है। आगे जाने के कन्या पूजन की विशेष विधि क्या होनी चाहिए, कन्याएँ क्योंकि देवी का स्वरूप होती हैं, नवदुर्गा आपके घर में आएंगी, उनका आगमन होगा, पूजा किस तरह से करनी है आपको ये भी आपको आगे बताएंगे, पर उससे पहले कुछ मेल्स हैं इनको हम शामिल कर लेते हैं। आ, हमारे पास सरिता की मेल आई है, इनकी जन्म की आ, ये अपने बेटी के बारे में जानना चाहती हैं।
जी। जी। जी।
इनकी बेटी का नाम तो नहीं बताया लेकिन बाकी सारी इन्फॉर्मेशन है।
जी, बताएं।
जन्म का जो डेट ऑफ बर्थ है वो ये है बारह सत्रह छः दो हज़ार दो,
जी, सत्रह छः दो हज़ार दो। जी।
समय है दस बजकर सात मिनट सुबह के।
जी।
बर्थ प्लेस प्लेस जो है पटना है।
जी।
इनका कहना है कि इनकी बेटी जो है अगले साल 2020 में जेईई का टेस्ट देंगी, सफल होंगी या नहीं?
जी। ज़रूर। और इनकी कुंडली अगर मैं देखूं तो सिंह लगन की कुंडली बन रही है और सिंह राशि है, मतलब सिंह लगन में ही आ, लगन में ही चंद्रमा गोचर कर रहे हैं, राशि सिंह बनती है। और कुंडली के हिसाब से अभी जो टाइम इनका चल रहा है वो चंद्रमा की महादशा और राहु की अंतर्दशा चल रही है, तो इनको ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा क्योंकि चंद्रमा इनकी कुंडली में चूँकि लगन में ही बैठे हैं, बारहवें भाव के स्वामी हैं, तो इनको ज़रूरत से ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा, तब जाके इनको सफलता मिलेगी। और नहीं तो इनकी कुंडली से अगर उपयुक्त सफलता का समय मैं देखकर बताऊं तो ये आ, मार्च 2021 से काफ़ी अच्छा समय है, कोई भी कंपटीशन ये आ, पास कर सकती हैं। इनको मैं एक उपाय बताऊंगा, यहाँ पर सूर्य की पूजा ज़रूर करें और माणिक धारण करें, क्योंकि माणिक इनके लिए ज़रूरी है। सूर्य बड़े ही बाल अवस्था में है, सूर्य की डिग्री बहुत कमज़ोर है इनकी, और इनको छः साढ़े छः रत्ती का माणिक धारण करवाइए। रविवार के दिन तामसिक भोजन से बचें और बाकी आपके सफलता के लिए इस नवरात्रों में माँ भगवती से प्रार्थना है आपको सफलता प्रदान करें।
जी हाँ, आप सब भी मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है, Samay dot ASTROLIVE at the rate Sahara dot in. बहुत सारी मेल्स हैं। वैशाली की मेल हम तक पहुंची है।
जी।
जन्म की तारीख है बाईस नौ उन्नीस सौ सत्तानवे, समय है आठ बजकर पंद्रह मिनट पीएम, बर्थ प्लेस दिल्ली।
जी। जी। बाईस नौ उन्नीस सौ संतानवे। जी।
जी।
और समय क्या बताया आपने?
समय है आठ बजकर पंद्रह मिनट रात्रि, दिल्ली बर्थ प्लेस है।
सुबह रात्रि। जी। जी।
ये जानना चाहती हैं कि ये अपनी जॉब में चेंज करना चाहती हैं, यानी कि जहाँ काम कर रही हैं वहाँ से बदलाव चाहती हैं, क्या ये संभव है अभी?
जी। जी। जी।
क्या समय सही रहेगा?
देखिए हाँ बताइए।
और साथ ही साथ शादी के बारे में भी जानना चाहती हैं, लव मैरिज होगी या अरेंज?
हम्म। जी। जी। आ, देखिए मेष लगन की कुंडली है और वृषभ राशि बनती है इनकी। राहु की महादशा चल रही है और राहु में सूर्य की अंतर्दशा चल रही है, तो इनका समय जो है सितंबर 2019 तक मैं यही कहूँगा कि आप जहाँ भी हैं स्थिर भाव में रहिए, क्योंकि अब भी कुछ भी चेंज होने वाला नहीं है। अगर आप चेंज जॉब चेंज करते भी हैं तो मन मुताबिक नहीं मिलेगा, भटका वाली स्थिति है, तो ऐसी स्थिति में बिल्कुल शांत रहें। सितंबर के बाद आपके मन के अनुरूप जॉब मिलेगा, अच्छा प्रमोशन भी होगा। और रही बात शादी की, तो देखिए आपकी कुंडली में आ, कुंडली से जो योग बन रहा है वो माता-पिता के हिसाब से अगर शादी हो तो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि बृहस्पति नीच के हैं और ऐसी स्थिति में माता-पिता के राय से, विचार से आगे बढ़ना चाहिए, जीवन साथी का चयन करना चाहिए। आपके लिए मैं यही कहूँगा कि मूंगा जरूर धारण कीजिए, मूंगा आपको काफ़ी लाभकारी रहेगा। और आपके लिए भी मैं यही कहूँगा कि माँ भगवती आपकी मनोकामनाएं पूरी करें।
चलिए, ये सवाल हो सकता है शायद ये लव मैरिज की तरफ फोकस कर रही थी।
जी।
एक तरफ लिखा था कि ये शायद किसी को पसंद करती हैं और अगर ये लव मैरिज करना चाहें तो कर सकती हैं, क्योंकि एक सवाल उन्होंने ये नीचे लिखा हुआ है।
जी। जी। देखिए कर सकती हैं, क्योंकि अगर आपका खुद का इच्छा है, डिसीजन है तो ले सकती हैं, लेकिन चूंकि बृहस्पति नीच के हैं कुंडली में, तो भागेश हैं आपके, और बृहस्पति जब नीच के होते हैं तो बहुत ज़्यादा सफलता देते नहीं, बाद में यही होता है तू तू मैं मैं चीज़ें होती हैं, तो बड़ा सोच समझ के ही कदम बढ़ाइएगा।
जी बिल्कुल। चलिए अब हम कुछ और मेल्स को शामिल करें, लेकिन उससे पहले जैसे कि हम जानते हैं सभी, और बहुत ही पावन दिन माता रानी के दिन चल रहे हैं, नवरात्र चल रहे हैं और कल अष्टमी और नवमी दोनों दोनों ही हैं, यानी कि माँ महागौरी और माँ सिद्धिदात्री दोनों ही देवियों की पूजा अर्चना कल की जाएगी।
जी।
समय आपको बता दिया गया, हवन का समय बता दिया गया, लेकिन अब कन्या पूजन की विधि क्या होनी चाहिए? आचार्य जी सबसे पहले ये जरूर बताएं, कहा जाता है कि नवदुर्गा यानी कि नौ कन्याएं तो जरूर होनी चाहिए, उम्र क्या होनी चाहिए, और एक छोटा बच्चा बेटा कहते हैं एक पंडित भी बिठाते हैं साथ में, तो थोड़ी विधि बता पाए, पूजा विधि क्या होनी चाहिए, सामग्री भी।
जी। जी। बिल्कुल, बिल्कुल, जी। जी। हाँ जी। हाँ जी, बिल्कुल जी। देखिए जैसे कन्याओं का शास्त्रोक्त जो उम्र माना गया है वो ये माना गया है कि मतलब मतलब बच्चे से लेकर बारह वर्ष की कन्या तक का हम आ, पैर पखार सकते हैं और इसमें बारह वर्ष की कन्याओं तक का पूजन मान्य है। और इसमें यह है कि जैसे जो आपने बात किया कि एक छोटा सा बच्चा होता है, जी ज़रूर होता है, वो भैरव के स्वरूप होते हैं, उन्हें बाल लंगूर भी बोला जाता है, बाल भैरव भी बोला जाता है, क्योंकि कन्या की जो भी कन्याएं हैं उनकी ये शक्ति के स्वरूप में रहते हैं हर जगह, माता के शक्ति के स्वरूप में भैरव ही रहते हैं, तो ऐसी स्थिति में इनका भी पूजन होना चाहिए। और इनकी जो विधि विधि आप पूछ रही हैं कि कैसे होना चाहिए, तो मैं यही कहूँगा कि कन्याओं को ज़रूर अपने घर पे बुलाएं और उनका पाँव पखारें, किसी अच्छे बर्तन में, स्वच्छ बर्तन में बर्तन धो के उसमें जल, गंगा जल मिला के सबके पुष्प से उनके पैर धोएं, उनके पैरों पे अक्षत चढ़ाएं और उनको तिलक करें और फिर बाद में उनके हाथ से भी अपने मस्तक पर तिलक करवाएं। और जो उनके उनकी चरण धूलि है वो आम के पत्तों से अपने भूमंडप पे, घर में, अंदर बाहर हर जगह उसका छिड़काव कीजिए, क्योंकि ये साक्षात देवी स्वरूप हैं, साक्षात भगवती स्वरूप हैं। तो ऐसे में कोई भी अनिष्टकारी चीज़ें आपके घर में रह नहीं जाती। ये सब करने से क्या होता है कि मंगल ही मंगल आपके घर में होने लगता है।
जी, और कन्या, जब हम कन्या पूजन करें तो उस दौरान सामग्री क्या कुछ, जो हम जैसे कह रहे हैं कि देवी स्वरूप होती हैं कन्याएं, तो हमें उनको क्या कुछ अर्पित करना चाहिए, क्या कुछ सामग्री देनी चाहिए?
जी। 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 बिल्कुल। जी, देखिए इस जीवन में दो तीन चीज़ें बड़ी महत्वपूर्ण है। पहली चीज़ अन्नपूर्णा होनी चाहिए, क्योंकि अन्न के बिना जीवन नहीं है, तो अन्नपूर्णा से उनकी पूजन करना चाहिए। जैसे कि हम पूरी बनाते हैं, मतलब व्यंजन बनाते हैं, उनसे उनकी पूजा करनी चाहिए।
जी।
दूसरी चीज़ कि विद्या होनी चाहिए, तो विद्या के स्वरूप में ज़रूर उनको धन से, विद्या से, कॉपी किताब जो भी आपकी इच्छा हो ज़रूर दें उपहार स्वरूप ऐसे में, और दक्षिणा ज़रूर देना चाहिए। और यहाँ तक कि उनके हाथ पे मौली भी बांधें आप, मौली मौली रक्षा का वो माना गया है। और दूसरी चीज़ कि उनको कोई ना कोई अंग वस्त्र जैसे कि ओढ़नी स्वरूप कुछ ना कुछ ज़रूर दीजिए।
जी हाँ, तो ये वो तमाम चीज़ें हैं जिनको आप कल पूजा के समय, जब पूजा आप करेंगी देवियों की, तो उस दौरान आप अपने पास रखिएगा ताकि आप उनको दे पाएँ भेंट स्वरूप। फिलहाल अब हम बात करते हैं एक और मेल पर। कृष्ण कुमार मिश्रा की मेल हम तक पहुंची है और इनकी जो जन्म की तारीख है वो तेईस एक उन्नीस सौ बानवे है।
जी। जी।
तेईस एक बानवे और समय है सुबह के छः बजे, कानपुर।
जी।
इनका कहना है कि इनका भविष्य कैसा रहेगा।
ज़रूर।
अब देखिए, भविष्य का तो बहुत सारा एंगल होता है कि भविष्य में आ, मतलब स्वास्थ्य भी है, हर तरह से चीज़ें हैं, ठीक है, व्यवसाय है, धन है। धनु लगन की कुंडली है और इनके जन्म लगन में ही चतुर्ग्रही योग बना है और सिंह राशि बनती है। हाँ, इनकी कुंडली में एक अच्छा योग जरूर है कि बृहस्पति और चंद्रमा का गज केसरी योग बनता है नवम भाव में। तो ऐसी स्थिति में इनका ये मैं जरूर कहूँगा कि मंगल की महादशा केतु की अंतर्दशा चल रही है, तो संघर्ष इनिशियल लाइफ में, शुरुआती दौर में संघर्ष तो होगा ही होगा। और मंगल में केतु इनके खत्म हो रहे हैं जून 2019 में, तो उसके बाद मंगल में शुक्र है, लेकिन मंगल से भी ज़्यादा कहीं ना कहीं इनकी कुंडली में चूँकि शुक्र के साथ राहु बैठे हैं तो राहु की महादशा बहुत फलित होगा, भविष्य काफ़ी अच्छा जाएगा। लेकिन एकाग्रता चाहिए आपको, कंसंट्रेशन चाहिए, फोकस चाहिए आपके अपने गोल पर कि आपको करना क्या है, क्योंकि ऐसी स्थिति में कई बार भटकाव की भी स्थिति लगती है। तो आप पुखराज जरूर धारण कीजिए, पुखराज आपको लाभ देगा, बृहस्पति कहीं ना कहीं आपको सही मार्ग दिखाएंगे और कुंडली देखने से ये लग रहा है कि भविष्य आपका अच्छा जाएगा।
जी हाँ, सारांश की भी मेल हम तक पहुंची है, इनकी भी मेल ले लेते हैं।
जी।
इनकी जन्म की तारीख है तेईस सात उन्नीस सौ अट्ठानवे,
जी।
समय है सुबह के सात पंद्रह, दिल्ली। सवाल इनका भी भविष्य को लेकर के है।
आ, तेईस सात उन्नीस सौ अंठानवे।
उन्नीस सौ अट्ठानवे, सात पंद्रह ए एम, दिल्ली।
जी। जी।
अब हम चाहेंगे कि आप सब जब अपना सवाल भेजते हैं तो उसमें आप बताएं कि आप हेल्थ के बारे में जानना चाहते हैं, शिक्षा के बारे में या फिर अपने करियर के बारे में।
बिल्कुल जी।
फिलहाल भविष्य ही जानना चाहते हैं, इनका करियर बता दीजिए।
जी। देखिए, कर्क लगन की कुंडली है और कर्क राशि बनती है।
जी
सूर्य और चंद्रमा का अमावस्या योग कुंडली में बना हुआ है और साथ ही साथ मैं यही कहूँगा शनि की महादशा चल रही है तो थोड़ा सा स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा सारांश आप अपना, और पढ़ाई पे विशेष ध्यान रखिए, क्योंकि इस टाइम जो स्थिति चल रही है बहुत ज़्यादा भटकाव की स्थिति चल रही है, या तो पढ़ाई नहीं हो सकती है और मतलब दोनों चीज़ें हैं, तो पढ़ाई के लिए या कैरियर के लिए बहुत ध्यान देने वाली बात है। बुध की महादशा शुरू हो रही है जुलाई 2021 में, तो बुध की महादशा कारक होगी, राहु के साथ बुध बैठा है, लेकिन फिर भी हम आपको यहाँ पे जरूर कहेंगे कि महादेव की उपासना कीजिए, हर एक सोमवार का व्रत किया करें और सोमवार के दिन तामसिक भोजन का त्याग करें, मोती धारण करें, आठ साढ़े आठ रत्ती का मोती धारण करें, इससे लाभ होगा, क्योंकि चंद्रमा लग्नेश होते हुए भी अस्त है आपकी कुंडली में, तो चंद्रमा को बल दीजिए, घर की स्त्रियों के प्रति आदर सम्मान रखिए, क्रोध पर नियंत्रण रखिए, सुखी रहेंगे।
बिल्कुल। और चलिए अब बारी आ गई है महा उपाय की। हर तरह के सौभाग्य के लिए नवरात्रि में महाअष्टमी को क्या करें, ज्योतिषीय उपाय जानते हैं वो उपाय। जी
देखिए, हर तरह की मनोकामना, हर तरह की सौभाग्य की प्राप्ति के लिए आपको क्या करना है, एक मंत्र बता रहा हूँ। ये वो मंत्र है कि इससे मतलब हर काम होगा, लेकिन हर कौन सा काम होगा, सिर्फ सात्विक काम होगा। इस मंत्र से आपको करना क्या है, पहले कि आठ कमल का पुष्प या गुलाब का फूल आपको लेना है और इसको एक सफेद वस्त्र पे, सफेद कपड़े पर रखें और मंत्र जो है ओम ऐं ह्रीं क्लीं सर्व सिद्धि रूपाय नमस्तुते। फिर दोबारा बोल रहा हूं, ओम ऐं ह्रीं क्लीं सर्व सिद्धि रूपाय नमस्तुते। ये सर्व सिद्धि को देने वाला मंत्र है। इसका जाप कीजिए, कमल के गट्टे पे इसका जरूर जाप कीजिए, एक माला जरूर करें और जो फूल है उसको उठाकर आप अपनी तिजोरी में रख दीजिएगा। जो भी मनोकामना है उसको मन में रखिए, पुष्प को उठा के, आठों पुष्प को उठा के अपनी तिजोरी में रखिएगा और जो कमल के गट्टे पे आप मंत्र जाप करेंगे, इस माला को आप पीले रंग के कपड़े में लपेट कर रखिएगा। और जब भी आपकी कोई ऐसी मनोकामना हो, जब भी आपको लगे कि कुछ अनिष्ट हो रहा है, उस अनिष्ट के निवारण के लिए इस माला पर इस मंत्र का जाप कीजिएगा। लेकिन इतना जरूर ध्यान दीजिएगा कि इस मंत्र से किसी का भी अनिष्ट नहीं हो सकता है। इस, इस मंत्र से सिर्फ अच्छा ही अच्छा होगा, तो किसी का अनिष्ट करने का ना सोचिएगा, सबका भला ही सोचिएगा।
बिल्कुल, अगर आप अच्छा सोचेंगे तो यकीनन आपके साथ भी अच्छा ही होगा।
जी,
तभी कहा जाता है ज्योतिष विज्ञान का लाभ लेना लेना है तो वैज्ञानिक सोच की आवश्यकता होती है, साथ ही सफलता के लिए जगना पड़ता है। ASTROLIVE में बस इतना ही। आचार्य जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका इन तमाम जानकारियों के लिए।
धन्यवाद, धन्यवाद।
फिर हाजिर होंगे सोमवार को एक नए विषय के साथ। दीजिए इजाजत, नमस्कार।